आप नहीं जाते हैं कि एक से दस, दस से सो, सो से हजार, हजार से दस जार, दस हजार से लाग ये नौबत है कि लोग बेट में एक हजार लोग हस्पिल के बार खड़े हो और हस्पिल में सिर्फ दोसों की जगा हो या सो की जगा हो तो इलाज नहीं हो पाएगा आप वीडियो में सर्च करकी देखिए इटली में, इरान में, चाइना में मरने वाले लोगों को जनाजे उनके उसमें कोई मरने वाले को कंदा देने वाले कोई तयार नहीं है यह हालत है, यह आलम है वहाँ का आप देखें, टीवी में देख रहे हैं, ट्रेने बंद होगे, फ्लाइट बंद होगे, क्यों? आपने कभी अपनी जिन्दियों में देखा, सारी की सारी देश में ट्रेन बंद होना आपने कभी देखा, सारी कंट्री में पूरे देश में लॉगडान हो चुका है साथ बजे का कर्वियू किसी ने देखा नहीं देखा होगा ये पहली मरतबा हो रहा है और अगर हमारे को सलामती चाहिए आपकी मेरी देश की दुनिया की और तो इंसान की ये इंसानियत के लिए ख़त रहे आज की डेट में तो अगर तो इसके लिए हमें अपने तौर तरीके चेंज करने पड़ेंगे कोई तकलिफ की बात निया घर में अराम से रहे अगर आपको जरुरत आपके घर में दाल चावाल कुछ कम होगा खाने की चीज़ कम होगी आप सुबह जाके दस ग्यारा बजे जाके दुकान जाके खरीद के ला सकते हैं उसके अलावा बाहर मत नब लिए स्कूलों सारे के सारे देश में पूरी दुनिया में स्कूल बंद हो चुके है बच्चों की तालीम दो मेने छे मेने के बाद हो जाएगी तो वाइरस खतम हो जाएगा हमें नहीं पता है यह वाइरस कब खतम होगा इसका इलाज आज निकलेगा कल निकलेगा दो मेने निकलेगा हमें नहीं मालूम लेकिन हम नहीं चाहते है तरकार नहीं नहीं चाहती कि भई महीने में लाशे बिच जाए इस देश में जैसे बाखी जगह हो रहा है और यह बहुत ही तीजी से बढ़ रहा है आप इंटरेट में सर्च कर लीजे जो यंग लोग हैं जो इंटरेट यूज करते हैं सर्च करके देख लिए जानकरी पूरी आ है उसमें जिने नहीं मालूम है जो नेट वगरा नहीं जानते टीवी नही पूरे घर को नहीं पूरे महले को दबा करें मेरी आप से गुजारिश है इस तरह का आप स्टेप्स लें कि यह बाद सबको समझाएं आप लोग जब दुकान में दूर लेने जाते हैं मैंने अभी देखा मेडिकल शॉप है यहां पर बिलाल मेडिकल शॉप होलके यही पग लेकिन क्यों लगाओ आप लोगों को लाइन में खड़ा करो तीन फुट के दूर पर खड़ा करो आप वेकली पाजार जाके देखें किल क्या हालत थी वहाँ पे दोसो तीन सव लोग घुम रहे थे वहाँ पर आज हमने वहां पर लाइने लगाई हैं दूर दूर लोग को लिए रिक्वेस्स समझ लिए वार्निंग समझ लिए इस हालात में अगर शाम को साथ बजे के बाद कोई निकलेगा तो उसकी गाड़ी सीज हो जाएगी उस पर केस्बुक होगा इसमें क्लियर है किसी तरह की कोई दोएर है निए एक आदमी की हम ना समझी से करोड़ों लोग पर सर्च करिये इटली और चाइना में कैसे बड़ा है पहले हफते में 10 दूसरे हफते में 400 तीसे हफते में 5000 चौथे हफते में 50 ज़ार ऐसे बड़ा है अभी हमारे यहां पे दूसरा तीसरा हफता चल रहा है इसे साइंटिस लोग बोलते है स्टेज नमबर टू है अगर हम 50,000 को गया तो यहां हिसाब लगाई है उनसे हम लोग 100 कुना जाता है तो अगर 50,000 है तो यहां 5 करोड को हो जाएगा घर-घर में पहुंचेगा इसको एक स्पेशल बाज लीजिए जिंदगी में 100 साल में ऐसा एक महामारी एक बार आती है उससे लड़ना हमारा काम है अपन 15 दिनों के अंदर को बार से उसे कंट्री से आया होंगे ऐसे बहुत लोग उनसे रिक्वेस्ट करो उनसे आप खोड़ा मिलना जुलना कम करो और उनसे थोड़ा उनको घर से मत निकलने दीजिए क्योंकि जो आदमी आज ही हमने दोनों पर केस किया है कल आमने 515 गाड़िया जो हैं सीज करी हैं टोटल 515 गाड़ियां क्योंकि लोग फिर रहे थे और सुबह अगर आप जाते हैं सब्दी लेने कुछ करने तो उस ताइम भी एक गाड़ी में दो से जादा नहीं हो गाड़ी मतला फोर विलर में और एक मोटर सैकल में एक से जादा आदमी नहीं हो कम से कम जाईए जब जरूरत पड़े कि घर में सब खतम है सामाल लेने जना ही पड़ेगा तब ही जाईए बिना बात के रोज निकल की आदत बदल दो नहीं तो ये देश जो है बहुत पच्टाएगा अम लोग अपनी पूरी ट्यूटी करें यतने लोग यहां पे हैं सब की फैमिली सब के परिवार भी घर पे हैं फिर भी पूरी राध फुली सगा रही किसके लिए एक बात सोची इसे में किसी को तकलीफ देने वाली बात यह तकलीफ सबको है लेकिन अगर नहीं करेंगे तो हमारी जो आज आज इंसानियत खत्रे में है अगर आप मैं बढा के बात नहीं बोड़ो आप देख लीजी हर आप TV खोल के लिए किसी चैनल पे हर चैनल पे यही बात लिए बात इस्टनाशनल स्कूल